राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद शंकर नगर रायपुर के द्वारा आयोजित ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का स्वागत है। मैं डी आर साहू, शिक्षक, शासकीय पूर्व माध्यमिक शाला खैंदा, विकासखंड बलौदा बाजार। आज मैं छत्तीसगढ़ भारती कक्षा आठ, पाठ चौदह, आतिथ्य, जिसके लेखक श्री भदंत आनंद कौशल्यायन हैं, का अध्यापन आप लोगों को कराऊंगा। इसमें बच्चों, आप जानते हो कि भारतीय संस्कृति में आतिथ्य सत्कार की परंपरा पारिवारिक जीवन के अटूट हिस्से के रूप में देखा जाता है, परंतु प्रस्तुत आत्मकथा में लेखक एक भ्रमणशील व्यक्ति के रूप में एक अपरिचित गांव में जाकर अपने कटु अनुभव को सहज भाव में प्रस्तुत किया है। आइए हम आतिथ्य का अध्ययन करते हैं। बच्चों, आप जानते हो आतिथ्य का क्या अर्थ होता है? आतिथ्य का अर्थ होता है आवभगत या खातिरदारी। हम जानते हैं जीवन पथ पर वैसे ही साधारण सड़क पर आदमी के लिए अकेले चलना कठिन है। हमें मालूम है जीवन एक कठिन पथ होता है जिस पर और वैसे ही सड़क पर आदमी के लिए अकेले चलना कठिन होता है, दूभर होता है। कोई ठहर कर किसी पीछे आने वाला का साथी हो लेता है। यहाँ पर लेखक जो हैं अपनी आत्मकथा में बता रहे हैं, कोई ठहर कर किसी के पीछे हो लेता है तो कोई आ चार कदम आगे तेज चल अपने आप को आगे बढ़ा लेता है। लेकिन मुझे उस दिन, मतलब उस दिन की बात कर रहे हैं, आ, किसी को आवाज़ देने की फुर्सत नहीं थी। इतने वो आ, अपने ऐतिहासिक स्थल के भ्रमण के लिए जहाँ पहुँचना चाहते थे उसके लिए वो इतने व्यस्त थे कि उनको किसी प्रकार से फुर्सत नहीं थी। किसी साथी की आशा में, प्रतीक्षा में मैं ज़रा दम लेने के बहाने भी न ठहर सकता था और किसी आस किसी की आशा में मैं रुक भी नहीं सकता था। कारण उस दिन मेरे लिए मेरे सिर पर भूत सवार था कि मैं अपने गंतव्य तक पहुंच सकूं। मैं निश्चित किया था अपने चाम चलने के सामर्थ्य को सामर्थ्य की परीक्षा लेने का, और मैंने एक संकल्प लिया था सामर्थ, अपने चलने की सामर्थ्य की परीक्षा लेने का। यहाँ पर लेखक जो है बता रहे हैं, राह चलते प्यास लगती है। स्वाभाविक है, हमको प्यास लगना ही लगना रहता है। कुछ देर ठहर कर पानी पीना भी एक साधारण सा नियम है। लेकिन यहाँ पर लेखक कह रहे हैं, मैं उस नियम का पालन नहीं करता, जैसे ही पानी मिलता है पी लेता हूँ और चले जाता हूँ। रास्ते में रास्ते चलते मैं पूछता और उस दरमियान रास्ते चलते किसी भी व्यक्ति से पूछ लेता, क्यों भाई आगे कोई ठहरने का, ठहरने लायक गांव है? लोग किसी गांव का नाम, लोग किसी जगह का नाम बताते और मैं वहाँ नहीं रुकता और आगे बढ़ बढ़ जाता। यही लाल, लालच था कि दो तीन किलोमीटर और चला जाऊं और मेरी यही इच्छा थी कि मैं जितना जल्दी हो सके मैं अपने गंतव्य तक पहुंच जाऊं। आगे एक कस्बे का पता लगा और मुझे एक आगे कस्बे का पता चल, पता लगा, सोचा आज वहाँ तक तो ज़रूर पहुँचेंगे। रात हो चली थी और उस समय अंधेरा होने लगा था। तब तक उस और अंधेरा के पूर्व मुझे उस कस्बे तक पहुँचने की धुन थी। आगे आगे किसी ने बताया कि कस्बे में एक हाई स्कूल है और मुझको किसी ने बताया कि उस कस्बे में एक हाई स्कूल है, उसके हेड मास्टर हेड मास्टर हैं जो एक भले आदमी है। यह सुनकर मैंने सोचा कि यदि मुझे, और मैं सोचने लगा, यहाँ पर लेखक कह रहे हैं, वो सोच रहे हैं यदि मैं वहाँ जाऊँगा तो मुझे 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 गरम गरम पानी से पैर धोने को धोने के लिए मिलेगा, गरम गरम तेल मिलेगा जिससे मैं अपने पैरों का मालिश कर पाऊँगा, और थकान दूर करने के लिए कहीं गरम गरम दूध मिल जाए तो फिर क्या कहना। लगभग लगभग पाँच छः किलोमीटर का सफ़र तय कर कर चुकने पर, थक थक कर चूर हो जाने पर, एक बार बैठकर फिर जल्दी उठने की आशा मन में रहने पर ऐसी इच्छा का अनाधिकार चेष्टा समझी जाएगी। जो उस रात में मैं ऐसे ही ये सारी चीज़ें मैं अपने हिसाब से सोचते हुए आ, जा रहा था। आज उस हेड मास्टर के बंगले पर पहुंचा और इस प्रकार से मैं सोचते विचारते उस हेड मास्टर के बंगले पर पहुंचा। बंगले कस्बे के बाहर था और वह जो है बंगला जो है उसका उस शहर के बाहर था। हेड मास्टर साहब के बंगले पर पहुंचकर मैंने उसे वैसे ही दस्तक दी जैसे कोई अपने को पुकारता है। मैंने पहुंचा वहां पर बंगले पर और उसके दरवाजे की कुंडी खटखटाया और बोला, आगे बोलिए, हेड मास्टर साहब, हेड मास्टर साहब। जैसे हम घर में किसी के घर में जाते हैं अपने अपने जैसे समझ के, तो वहाँ पे चिल, आ, हम लोग आवाज़ करते हैं ना, अरे फलाना, उठ रे, ये इस टाइप से जैसे छत्तीसगढ़ी में बोल पा रहे हैं तो तो वैसे ही मैंने उनको वहाँ जाकर पुकारा, दरवाज़ा खुला और इस प्रकार से दरवाज़ा खुला। अंदर से एक सज्जन लालटेन लिए हुए निकले, अंदर से एक सज्जन जो है लालटेन लिए हुए निकले। मुझे उस समय अपनी पड़ी थी और मैं क्या सोचता था, मैं थका हारा आया हूँ, मुझे गरम दूध मिलेगा, गरम तेल मिलेगा और मैं और मैं गरम पानी मिलेगा जिससे मैं थकान अपना दूर करूँगा, मेरी ही पड़ी हुई थी। मैंने उसकी शकल सूरत कद को क्या निहारता, मैं उस सामने वाले हेड मास्टर का शकल सूरत कट काटी को क्या निहारता। वे ही मेरे शकल को अच्छी तरह पहचानने की कोशिश करते हुए बोले और मैं मुझको पहचानने की कोशिश करते हुए बोले, क्या है? तो मैं बोला, यहाँ पर लेखक बोल रहे हैं, मैं एक विद्यार्थी हूँ, ऐतिहासिक महत्व के स्थानों को देखने के विचार से पैदल यात्रा कर रहा हूँ। आज की रात आज्ञा हो तो आपके यहाँ काट सकता हूँ। वो पूछ रहे हैं, अपने एक निवेदन कर रहे हैं, मैं एक विद्यार्थी हूँ, ऐतिहासिक महत्व के स्थानों को देखने के विचार से मैं निकला हुआ हूँ, क्या आपके यहाँ आज मैं रुक सकता हूँ? ऐसा उसने प्रश्न किया। आशा के ठीक विपरीत जवाब मिला। आशा यानी उसका विश्वास था कि मुझको धनात्मक जो है एक उत्तर मिलेगा, लेकिन वहाँ उत्तर धनात्मक या नहीं मिला, विपरीत मिला। हरगिज नहीं। कौन कहा? इसको हेड मास्टर बोल रहे हैं, हरगिज नहीं मिलेगी। मेरी सब मेरी सब अक्ल गुम हो गई, गम हो गई। तो वो जो है, मैं जो है ये सब सोच के सन में रह गया। अपने को संभालते हुए मैं निवेदन किया और इस प्रकार से लेखक कह रहे हैं, मैं अपने को संभाला। यहाँ कोई आ, कोई परिचित नहीं, रात अंधेरी है, पहली बार इस बस्ती में आया हूँ, कहाँ जाऊँ? इस प्रकार से वो जो है आ, उसको उनको बोल रहे हैं कि मैं इस बस्ती में नया आदमी हूँ, अपरिचित हूँ और पहली बार यहाँ आया हूँ, तो मैं कहाँ जाऊँ? आसपास यहाँ, और फिर हेड मास्टर यहाँ पर बोल रहे हैं, यहाँ आसपास कई चोरियाँ हो गई, हमने अपने घर पर किसी को नहीं ठहरने देते, हम यहाँ किसी को ठहरने नहीं देते क्योंकि यहाँ पर कई चोरियाँ हो गई है, आपके बरामदे में रहने की आज्ञा दे दीजिए। तो उसको निवेदन कर रहे हैं कौन? लेखक जो हैं, आपके बरामदे में पड़े रहने की आज्ञा दे दीजिए और यहाँ आज रात गुजारने के लिए मुझको अनुमति दे दीजिए। सुबह होते ही मैं अपना रास्ता लूँगा और सुबह होते ही मैं यहाँ से चला जाऊँगा। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। बस्ती में एक धर्मशाला है, वो उसको खोज लो। वैसे ही जहाँ हेड मास्टर बोल रहे हैं ऐसा नहीं हो सकता, बस्ती में एक धर्मशाला है, उसे जाओ खोज लो और वहाँ रहो।
और उसके बाद ये सब चीज़ बोलने के बाद एक आदमी को जा रे, अब उसके बाद बोल रहे हैं कौन हेडमास्टर, जा रे इसे धर्मशाला का रास्ता दिखा, कहकर हेडमास्टर ने एक आदमी को, एक व्यक्ति को मेरे साथ कर दिया, मेरे साथ दे दिए। थकावट के दुख से भी अधिक दर्द था मरमाहट अभिमान का, और थकावट से दुख, थकावट के दुख से मैं इतना थक गया था, इतना चूर चूर हो गया था, तो उसके जो है अधिक दर्द था मरमाहट अभिमान का, मतलब अपने जो है हृदय के जो दर्द है वो जो है उस दुख से और कहीं ज़्यादा था। दो चार कदम चल मैंने उस आदमी को किंचित, मतलब कुछ रोज़ भरे शब्दों में कहा, और दो चार कदम चला, फिर मैं मेरे साथ जो आदमी आ रहा था उनको मैं कहा, तुम जाओ, लौट जाओ, जो बीतेगी धर्मशाला का रास्ता स्वयं हम ढूंढ लेंगे, जाओ तुम चले जाओ, हम जो भी होगा हमारे साथ वो हम देख लेंगे। आदमी शायद यही, और वह आदमी यही यही सोचता भी रहा होगा, वह लौट गया और मैं अपनी समझ में धर्मशाला की ओर चल दिया, बिना यह जाने कि धर्मशाला किस ओर है, और मैं बिना धर्मशाला का रास्ता जाने बगैर उसको वापस भेज दिया और मैं इधर उधर घूमने लगा। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, पूरब घुमा, पश्चिम घुमा, दक्षिण घुमा, मतलब चारों ओर मैं वो धर्मशाला का पता लगाते रहा, पर कुछ पता नहीं लगा। काफ़ी देर इधर उधर भटक भटकते रहने पर एक टिमटिमाता हुआ चिराग दिखाई दिया और काफ़ी देर इधर उधर इधर उधर घुमा भटका तो एक टिमटिमाता हुआ चिराग दिखाई दिया। सोचा वहाँ कोई होगा, चलकर पूछा जाए। धीरे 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 पहुँच ही गया और उस टिमटिमाते हुए चिराग के पास, जो घर से चिराग निकल रहा था, जहाँ दिए का जो रोशनी दिखाई दे रही थी, वहाँ मैं पहुँच गया। देख दीपक का प्रकाश खिड़की में से आ रहा था। देखा जो है, मैंने क्या देखा कि दीपक का प्रकाश, दीपक की रोशनी जो है उस घर से निकल रही थी। दस्तक, दरवाजे पर फिर दस्तक देनी पड़ी और फिर वहाँ जाकर दरवाजे पर फिर मुझको दस्तक देनी पड़ी, यानी चिल्लाना पड़ा। दरवाज़ा खुलते ही आवाज़ आई, क्या है? जब मैं जब तक मैं कुछ उत्तर देता और मैं कुछ बोल पाता, मुझे सुनाई पड़ा, अरे तुम फिर आ गए। तो वो कहाँ पहुँच गया था? उसी हेडमास्टर के घर, घूम फिर के फिर वहीं पहुँच गया था। मैं गर्दन उठाई, मैंने गर्दन उठाई, वही हेड वही हेडमास्टर साहब थे। उसने वो गर्दन जैसे ही उठाया तो उसको क्या दिखता है कि वो सामने वही हेडमास्टर थे जिसके घर से थोड़ी देर पहले अपना समूह लिए विदा हुआ था। वह जो है इधर उधर जो है हतोत्साहित होकर उस घर से फिर से जो गया था, फिर वहीं जाके वो पहुंच गया। बात यह थी कि इधर उधर घूमने घूमते मुझे दिशा भ्रम हो गया। और वो कह रहे हैं लेखक, इस प्रकार से इधर उधर इधर उधर मैं चारों तरफ दिशा पश्चिम गया, दक्षिण गया, इधर उधर घूमा, लेकिन मुझे दिशा भ्रम हो गया। क्योंकि इसलिए दिशा भ्रम हो गया क्योंकि उस रात हो गई थी, उनको कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। गोल गोल घूमने के बाद पुनः जो है वहीं पहुंच गया और मैं कोल्हू कोल्हू की बैल की तरह जहां से चला था वहीं फिर आए पहुंच गया। यही सोच रहे वो। अब इतना सब हो, जा, हो जाने के बाद दौड़ तो हेड मास्टर वहां पे बोल रहे हैं, दौड़ो दौड़ो, देखो इसे अभी निकाला था, यह पिछवाड़े की तरफ से फिर आ गया। अरे देखो ये कितना बेशरम आदमी है, अभी दौड़ते देखो दौड़ो दौड़ो रे, ये जो है पिछवाड़े से फिर से आ गया। अभी मैंने यहाँ से इसको जाने के लिए कहा था, ये पुनः जो है मेरे घर में पहुंच गया। हेड मास्टर साहब की चिल्लाहट सुनकर दो ही चार मिनट आस में आसपास के लोगों ने मुझे घेर लिया और इतना सब हेड मास्टर के चिल्लाने पर दो चार मिनट में सभी मुझे आकर घेर लिए। कोई कहता पुलिस को बुलाओ, और उन सभी में से कोई कहता अरे पुलिस को बुलाओ, कोई कहता नहीं नहीं थाने में ले जाओ। तो कुछ जो कुछ नहीं कहता वो चर, और जो नहीं कुछ कहने के लिए विचार कर रहे थे ऐसा लग रहा था जैसे वो चार चप्पल मार देते उनको। मेरी अक्ल हैरान थी और मैं एकदम हैरान सा था, क्या करूं क्या ना करूं, बुरा फंसा था क्योंकि वहां पर मैं फिर से बुरा फंस गया था। कैसे विश्वास दिलाता कि मैं चोर नहीं हूँ। वो लोग तो यही सोच रहे थे कि मैं चोर हूँ। लोग कहते देखिए ना अंधेरे अंधेर है, वही मेरे लिए महा अंधेर है। और इतना वो जो है मेरे लिए काफ़ी नहीं था, यह मेरे लिए तो अंधेर था और ये तो मेरे लिए महा अंधेर है, ये मेरे को चोर कह रहे हैं। विपत्ति पड़ने पर कहते हैं अक्ल मारी जाती है। आप लोगों ने सुना होगा बच्चों कि विपत्ति आने पर अक्ल भी काम नहीं करता है, लेकिन जब आदमी को और सहारा नहीं मिलता तब बुद्धि ही उसके काम आती है। उस समय आदमी का जो है अक्ल काम नहीं करता बल्कि उसकी बुद्धि काम करती है। तब मैंने स्वयं को दीवार के सहारे खड़ा करने की कोशिश करते हुए तब मैंने अपने आप को संभाला और दीवार दीवार के सहारे खड़ा करने की कोशिश करते हुए कहा, देखिए मैं दूर से चलकर आया हूँ, थकान से चकनाचूर हूँ और चूर चूर हो गया हूँ, थक गया, एकदम पस्त हो गया हूँ, थक गया हूँ। आप मुझे बैठने के लिए जगह दीजिए और फिर ठंडे पानी का गिलास, और फिर मुझको आप लोग कृपया मुझको बैठाइए थोड़ी देर और स्टूल दीजिए वहाँ पर, फिर उसके बाद मुझको पानी पीने के लिए एक पानी दीजिए सर, फिर बैठाकर कृपया मुझे मेरी बात सुनिए। और इस प्रकार से मुझको कुछ एक बैठने का स्थान दीजिए, स्टूल दीजिए या जगह दीजिए और एक गिलास पानी दीजिए, फिर मेरी बात जो है सुनिए सुनिए। यदि आप लोगों को विश्वास हो जाए कि मैं चोर नहीं हूँ तो कृपया एक बार फिर अपना आदमी दे दीजिए, और आप लोग को जब विश्वास हो जाएगा कि मैं चोर नहीं हूँ तो मुझे फिर एक आदमी दे दीजिए जो धर्मशाला दिखा के आ जाए, और विश्वास ना हो तो थाने में भेज दीजिए। और इस प्रकार से यदि आप लोग को विश्वास नहीं होगा तो फिर आप जैसा चाहो करो मेरे साथ। वे बुरे आदमी न थे, और यह जो जन समुदाय थी वो सभी लोग बुरे नहीं थे। और कुछ बुरे आदमी क्या भला, और इतने बुरे आदमी में कोई भला आदमी नहीं होता है क्या? मेरी बात सुन ली गई, मेरी बात वो लोग सुन लिए। एक स्टूल बैठने के लिए दिया और पानी का एक गिलास भी दिया और मुझको बैठाया बढ़िया और एक गिलास पानी भी पिलाया। मैंने स्थिरता से बैठकर हल्के हल्के पानी पिया और मैं शांत बैठकर वहाँ हल्के हल्के पानी पिया और अपना थैला खोलकर उसमें से दो चिट्ठियाँ निकाली। तो बच्चों, उसके झोले से दो चिट्ठियाँ वो निकाल कर दिखाता है। ये दोनों जो है क्या थे? ये दोनों जो है परिचय पत्र थे। एक था ग्वालियर पुरातत्व के विभाग निर्देशक के नाम और दूसरा जो है निजाम हैदराबाद के प्रधानमंत्री महोदय के नाम। दोनों से मेरा साधारण परिचय था। ये दोनों पत्र जो मेरे से निकले थे ये मेरे दोनों साधारण पत्र थे, और यदि ये मुझे अज्ञानी यात्री की कुछ सहायता कर देते तो ये मेरे लिए धन्य की बात है। यदि ये जो है इन दोनों परिचय पत्र से मुझे, मुझ अज्ञानी को यदि ये सहायता करते हैं तो इन, ये जो व्यक्ति जो हैं धन्यवाद के दो पात्र हैं। हाँ, मैं तो परिचय पत्र दिखाते हुए कहा, यदि ये पत्र किसी चोर के पास हो सकते हैं तो मैं चोर हूँ। हाँ, मैं यदि परिचय पत्र दिखाते हुए कहा, यदि ये पत्र किसी चोर के पास हो सकते हैं तो बिल्कुल मैं चोर हूँ, और यदि इन पत्रों के रखने वालों के चोर ना होने की संभावना है तो मैं चोर नहीं हूँ। इस प्रकार से यदि देख सकते हो आपको संतुष्टि हो जाती है तो मैं चोर नहीं हूँ, अन्यथा आप जैसे समझो। लोगों की आपस में फुसफुसाहट हुई और चाह चाहे मैं कहीं, चाहे मैं वो जो है चोर हूँ चाहे नहीं हूँ, निश्चित हुआ मुझे धर्मशाला को भेजने का। और इस प्रकार से वो लोग जहाँ जन समुदाय मुझको घेर के खड़ी थी, चाहे मैं चोर हूँ कि ना हूँ, हाँ, लेकिन उनको ये हो गया कि ये चोर नहीं है, तो अब वहाँ उनको धर्मशाला की ओर भेजने का उनका विचार बना। वही आदमी मेरे साथ कर दिया गया। वहीं जो है एक आदमी को मेरे साथ भेज दिए, उसके पीछे पीछे मैं चलने लगा। और बच्चों, मैं जो है लेखक कर रहे हैं यहाँ पर, मैं उसके पीछे ऐसे चल रहा था जैसे अखाड़े में हारा हुआ कोई पहलवान, जैसे कुश्ती चलते रहती है तो अखाड़ा में पस्त हो जाने के बाद जो पहलवान, जो हारा पहलवान रहता है, कैसे निढाल चलता है, वैसे ही मैं उसके पीछे चलने लगा। धर्मशाला पहुंचा, तब पता लगा कि दरवाज़ा बंद हो चुका है।
ये धर्मशाला पहुँचने के उपरांत तो क्या देखता है कि दरवाज़ा बंद हो चुका है। क्यों बंद हो चुका है? क्योंकि बहुत अंधेरा हो गया था, रात हो गई थी, इसलिए दरवाज़ा वहाँ का बंद हो चुका था। अब किस तरह नहीं, वह अब जो है किसी तरह नहीं खुल सकता क्योंकि रात ज़्यादा हो गई थी। यही धर्मशाला है और वह व्यक्ति जो है यही धर्मशाला है कहकर आदमी मुझे छोड़कर चलता बना। और वह जो व्यक्ति मेरे साथ आया था वो बताया कि यही धर्मशाला है, ऐसा कहा और मुझको छोड़ के चला गया। अब क्या करूं, कहाँ जाऊं? अब लेखक यहाँ पे वह अपोह में फंसा हुआ है। अब क्या करूं, कैसे करूं? धर्मशाला में बाहर की ओर एक बरामदा था। अब इतना सब सोचने उचारने के बाद देखता क्या है कि बगल में एक बरामदा है। मैं उस उसी में रात काटने की सोची और मैं सोचने लगा कि आज रात यहीं मैं काट लूं। पास में कपड़ा नहीं था तो क्या हुआ, पास में कम कपड़ा था तो क्या हुआ, सर्दी जोर सी पड़ रही थी, कोई बात नहीं, और कोई चारा नहीं था। तो ये सारे चीज़ मेरे पास कपड़े कम थे, सर्दी अधिक पड़ रही थी, तो क्या हुआ, मेरे पास कोई चारा ही नहीं था वहाँ। उसके अलावा वहाँ रुकने के अंधेरे में अंदाज करके मैं कोने में बैठ जाने के लिए चाहा और मैं सोचा कि मैं अंधेरे में अब कहाँ इधर उधर जाऊँ, तो एक कोने में जाके बैठ जाना उचित समझा। लेकिन वहाँ से आवाज़ आई, लेकिन वहाँ से कोई चिल्लाया, कोई बोला कौन है? मैंने कहा, तो वहाँ पे लेखक कह रहे हैं, मैं कहा मुसाफिर हूँ, इतनी रात गए आए हो? अब उसके ने कहा गया इतनी रात गए आए हो? हाँ भाई, आज तो रात ऐसे ही बीतेगी। तो वहाँ से वो जो व्यक्ति जो है आवाज़ लगाया था, वो लेखक को बुला रहे हैं, इधर आ जाओ, यहाँ इधर आ जाओ, इधर हवा लगेगी। यह कहते हुए उस अपरिचित आवाज़ ने, अपरिचित का मतलब यहाँ पे अर्थ है अनजान व्यक्ति, अनजान जो है व्यक्ति ने, आवाज़ ने मुझे अपने पास कोने में बुला लिया। तुम कहाँ से? और पूछते हैं वो वो पूछा तुम कहाँ से? इतने में मैंने कहा, लेखक यहाँ पे कह रहे हैं तुम कहाँ से हो, मैंने पूछा। तो वहाँ पर जो व्यक्ति था, जो अनजान व्यक्ति था, वो बोले हम तो भीख मंगे हैं, दिखाई नहीं देता आपको? अंधे भिखमंगे के पास लेटने का जीवन में यह पहला अवसर था। और वहाँ पर लेखक का जो है एक दुर्भाग्य है कहा जाए कि वह जो है उस रात उस अंधे भिखमंगे के पास लेटने का उसको अवसर मिला। कितने पैसे मिले, क्या खाने को मिले? यहाँ इतने लिखा है, वहाँ कितने पैसे हैं, कितने पैसे मिले, ये क्या खाने को मिला, कुछ मिला? कुछ ऐसा ही सवाल मैंने पूछे।
लेकिन मैं तो व्यग्र था, लेकिन मैं तो यहाँ व्यग्र मतलब व्याकुल, मैं तो यहाँ व्याकुल था अपनी सुनाने के लिए। अपनी सुनाने के लिए मतलब जो है ये वो जो भी अपना जो है मैं सुनाए थे, मैं यहाँ ऐसा गया वैसा हो गया ये हो गया, वो सारा चीज़ों वो व्यग्रता थी सुनाने के लिए, अपनी सुनाने के लिए, उसने उसे सुनाने के लिए मिला था। और वह जो है मैं ये सोचा कि यही आदमी उसे सुनने के लिए सुनने के लिए मिला है, पहले पहले वही आदमी मिला था सुनने वाला। आगे अब अथ से आईटी तक, अथ से आईटी तक मतलब शुरू से अंत तक मैंने उनसे कह सुनाई। मेरे पास जो आप बीती थी, मेरी जो कहानी थी, वो सब चीज़ मैं उस अंधे भिखारी को सुना दिया। उस सहानुभूति के साथ जो एक दुखिया को दूसरे दूसरे दुखिया से होती है, मतलब एक कष्ट में जो व्यक्ति है वो दूसरे कष्ट में जो रहता है उस व्यक्ति से जैसे सुनता है, वह मेरी बात सुनता रहा। राम कहानी खत्म हुई। राम कहानी यानी उसकी आत्मकथा जो वो जो है शुरू से अंत तक जो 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 बातें उसके साथ हुई, जो घटना घटी, उसको वो राम कहानी के रूप में वो कह सुनाए। तब अंधेरे में टटोलते हुए उसने पूछा, तब अंधेरों में अंधेरे में खोजते हुए उसने क्या पूछा, कहाँ है तुम्हारी टांगे? वह जो है भिखारी जो है, भिखारी क्या पूछते हैं, कहाँ है तुम्हारी टांगे, कहाँ हैं, उन्हें जरा दबा दूं, उनको जरा से दबा दूं क्या? वो जो है भिखारी पूछ रहा है लेखक से, क्या तुम्हारे पैर दिखाओ, मैं तुम्हारे पैर को दबा देता हूँ। मैंने कहा ना यार रहन दो, नहीं भैया रहन दीजिए। अच्छा यह बताओ तुम्हारे पास कोई कपड़ा है? इतने में वह जो है भिखारी जो है, अंधा भिखारी जो है पूछ रहे हैं, अच्छा ये बताओ तुम्हारे पास कोई कपड़ा है, और यदि है तो मुझे दो। सर मेरे पास वही एक साफा था और एक जो है एक पंछा जो है रखा था लेखक ने, तो वही उनको देते हैं। मेरे पास एक साफा है, गज डेढ़ गज का टुकड़ा होगा, मैंने दे दिया और उसको उस कपड़े साफा को दे दिया। अंधे भिखारी ने अपने हाथों से मेरी टांगों को टटोला और नीचे से ऊपर तक कसकर बांध दिया। और जो है अंधा भिखारी जो है आ, अपने हाथों से मेरे पैरों को टटोला और ऊपर से नीचे तक उसको टांगों को बांध दिया। उसने कहा अब थोड़ी देर ऐसे ही बैठे रहो। और वो अंधे भिखारी ने लेखक को कहा कि तुम ऐसे ही चुपचाप बैठे रहो। गहरी सहानुभूति सहानुभूति दिखाने वाले की आज्ञा का आज्ञा का उल्लंघन।
उल्लंघन यानी विरोध, जैसे जैसे अपना नियम का विरुद्ध, जैसे नियम विरुद्ध होता है, वो कौन कर सकते का? इतनी सहानुभूति मुझको दिखा रहा था, उस व्यक्ति के आज्ञा का उल्लंघन मैं कैसे कर सकता हूँ? मैं वो मूर्तिवत, मैं मूर्ति की तरह, मैं बिल्कुल मूर्तिवत बैठा रहा। थोड़ी देर बाद उसने मेरी टांगे खोल दी और जो बंधा कपड़ा था उसको वो कुछ देर के बाद खोल दिया। रुका हुआ खून तेजी से दौड़ता मालूम हुआ और कुछ देर कपड़ा बंधने के कारण से और खुलने के बाद ऐसा आराम मिला कि ऐसा लगा जैसे मेरे चारों तरफ जो खून जाम हो गया था वो दौड़ने लगा। थकावट मेरी जाती रही। बातें करते करते और मुझको नींद आ गई और इतना सब होते होते मुझको नींद आ गई। सुबह उठा तब देखा मेरा साथी, यानी सुबह जब उठता हूँ तो क्या देखता हूँ, मेरे साथ जो वो अंधा भिखारी था वो मुझसे पहले उठकर कहीं चला गया है। अब देखिए बच्चों, यहाँ पे कुछ बोध के बोध प्रश्न हैं। जैसे लेखक के द्वारा की गई पद यात्रा का क्या कारण था, यहाँ पर कोई बच्चे बता पाएंगे? लेखक के द्वारा की गई पद यात्रा का क्या कारण था, कोई बता पाएगा यहाँ पे? हाँ बच्चों, चलिए ठीक है। ले, तो यहाँ पर लेखक के द्वारा की गई पद यात्रा का मुख्य कारण जो है ऐतिहासिक स्थल का वो जो है भ्रमण था, देखने के जो विचार था, उनको ऐतिहासिक स्थलों को देखने का विचार था मुख्य रूप से। और प्रश्न दो है, देखो, थके हुए लेखक के मन में हेड मास्टर जी के घर ठहरने को लेकर कौन कौन सी भावनाएं उठ रही थी? कोई बताएगा बच्चों कि जो है थके हुए वो लेखक जो थे उसके हेड मास्टर, उस हेड मास्टर के घर जाकर ठहरने को लेकर कौन कौन सी भावनाएं उठ रही थी? कोई बताएगा? चलिए ठीक है, मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पर जो है लेखक जो है चूँकि बहुत थका हुआ महसूस कर रहा था और मन में विचार कर रहा था, मैं हेड मास्टर के, चूँकि वो हेड मास्टर भला आदमी है, उसके घर जाऊँगा और मुझको वहाँ पे गरम गरम दूध मिलेगा, गरम गरम तेल मिलेगा मालिश के लिए और गरम गरम पानी मिलेगा जिससे मैं अपने पैरों को धो सकूं। ये जो है उनका, उनकी भावनाएं थी। अब तीसरा देखिए यहाँ पे, थकावट के दुख से भी अधिक दर्द था मरमाहट अभिमान का। लेखक द्वारा इस तरह कहे जाने का क्या कारण हो सकता है, कोई बताएगा?
हेडमास्टर ने लेखक को कहा कि तुम यहाँ मत रुको और उसे कोई बातें सुनाया तो उसे वो बातें सुनकर दुख लगा।
बहुत बढ़िया। हाँ मतलब हेड मास्टर का विपरीत व्यवहार जो है है ना? वही कहना चाह रही हूँ ना? मतलब जो व्यवहार था उनको अच्छा नहीं।
Yes sir.
हाँ ठीक, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। आगे देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए कुछ वस्तुनिष्ठ जो प्रश्न है यहाँ पे, जिसको हम करने का प्रयास करेंगे। भारतीय संस्कृति में अतिथि का किया जाता है अवहेलना, उपेक्षा, सत्कार या निरादर। क्या होगा बच्चों?
सत्कार।
गुड, बहुत बढ़िया,
सत्कार।
बहुत बढ़िया। आगे की आगे देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर लेखक ने धर्मशाला को निम्नांकित दिशाओं में ढूंढा। तो आपने आ, हम पढ़ाने के दौरान बताए थे यहाँ पे।
पूरब, उत्तर और दक्षिण।
हाँ क्या बोले एक बार फिर से?
पूरब, पश्चिम और दक्षिण।
हाँ बहुत बढ़िया, गुड, बहुत बढ़िया, ठीक, बहुत बढ़िया, सही सही जवाब।
पूरब, पश्चिम, दक्षिण।
आगे देखते हैं। अब देखो बच्चों यहाँ पे विलोम शब्द है। विलोम शब्द किसे कहते हैं? किसी शब्द का विपरीत या उल्टा अर्थ जिससे हमको प्राप्त हो, उसको हम विलोम शब्द कहते हैं। अब यहाँ पे पहला जो है एक दिख रहा है फुर्सत। अब फुर्सत में, फुर्सत का विलोम शब्द क्या होगा? अब इसमें खोज के बताओ आप लोग।
व्यस्त।
बहुत बढ़िया, फुर्सत का उल्टा होता है व्यस्त। बहुत बढ़िया। चंचलता का उसका विलोम शब्द क्या होगा? चंचलता।
स्थिरता।
हाँ बहुत बढ़िया, ठीक है।
स्थिरता।
हाँ स्थिरता, गुड। अब देखिए तीसरा जो है सामर्थ्य। सामर्थ्य का क्या उल्टा होगा? वो विलोम शब्द क्या होगा?
असामर्थ्य।
गुड, बहुत बढ़िया, सही जवाब। एक आगे जो है दिख रहा है अभिमान। अभिमान का उल्टा क्या होगा? उसका विलोम शब्द क्या होगा?
डर।
हाँ? डर तो हो गया। हाँ, डर जो है कैसे आएगा? अभिमान। अभिमान का उल्टा होता है निरभिमान। अभिमान का उल्टा क्या होता है? निरभिमान।
निर्भिमान।
निरभिमान।
बहुत बढ़िया। अब देखिए हिम्मत। हिम्मत का उल्टा क्या होगा?
डर।
डर। बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
डर।
अब एक और बचा हुआ है अधिकार। अधिकार का उल्टा,
अन, अनधिकार।
अनाधिकार।
बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार से विलोम शब्द जो है आपने देखा। अब आगे चलते हैं। जैसे यहाँ पर कुछ तीन चार शब्द एक साथ लिखे हुए हैं, सामान्य, सरल, सहज। इनसे मिलता जुलता या इनके अर्थ के समान कोई और दूसरा शब्द है क्या इसमें दिख, दिख रहा है क्या? देखिए तो, सामान्य, सरल, सहज, कोई है?
साधारण।
साधारण, बहुत बढ़िया। अब दूसरा जो है लाइन में है अपमान, अवहेलना। वैसे ही कुछ इसे इसके अर्थ लिए हुए कोई शब्द दिख रहा है? अपमान, अवहेलना,
तिरस्कार।
तिरस्कार, बहुत बढ़िया। अब देखिए अगला है बलहीन, शक्तिहीन या कमजोर, उसको हम क्या कहेंगे? और क्या कहें?
निर्बल।
निर्बल, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
निर्बल।
देखिए आगे है दृष्टिकोण, विचार, इसका और हाँ
चेष्टा।
नजरिया।
चेष्टा।
चेष्टा नहीं आएगा बेटा, इसमें नजरिया आएगा। क्या आएगा?
नजरिया।
नजरिया, बहुत बढ़िया।
नजरिया।
अब देखिए कोशिश, प्रयत्न, प्रयास, इसका
चेष्टा।
चेष्टा, ठीक, बहुत खूब, बहुत सुंदर। आगे चलें सर। अब, अब बच्चों देखो, हमने आगे हमने जो है अब एक ही समान अर्थ के, एक ही समान अर्थ देने वाले तीन तीन चार चार शब्दों को देखे, तो हम यहाँ पे वे शब्द जिनके अर्थ समान, समानता होती है, अर्थों में समानता होती है, उन्हें हम क्या कहेंगे?
जैसे तीन तीन चार चार शब्द कैसे?
पर्यायवाची शब्द।
गुड, बहुत बढ़िया। वे वे शब्द जिनके अर्थ में समानता होती है, वे शब्द ऐसे शब्द जिनके अर्थों में समानता होती है, उन्हें हम क्या कहते हैं?
पर्यायवाची शब्द।
पर्यायवाची शब्द कहते हैं। आगे। अब देखो, यहाँ पर प्रत्यय प्रत्यय लगाकर आपको नया शब्द बनाना है। क्या लगाना है? प्रत्यय लगाना है।
प्रत्यय
अब बीच में आवट प्रत्यय है, देखो बीच में क्या लिखा है? आवट। क्या लिखा है? आवट। अब बताओ, अब बताओ बेटा, मिलाना, मिलाना में आवट प्रत्यय लगाएँगे क्या हो जाएगा?
आवट। मिलावट।
गुड, बहुत बढ़िया। अब बनाना में
मिलावट, बनावट,
है?
बनावट।
बनावट, बहुत बढ़िया। आगे,
लिखावट।
गुड गुड, बहुत बढ़िया।
लिखावट।
जमावट, रुकावट,
और जमावट, ठीक ठीक, बहुत बढ़िया, बहुत
रुकावट।
जमावट।
सुंदर। आप लोग तो एकदम प्रत्यय लगाना सीख गए बिल्कुल एकदम ठीक। आगे देखो, अब अनेक शब्द के लिए एक शब्द आपको बनाना बताना है। क्या बताना है? अनेक शब्द के लिए एक शब्द। वह स्थान जहां जहां गायें रहती है उसको क्या कहते हैं? वह स्थान
गौशाला,
गौशाला।
गौशाला, जहां पे गायों को रखा जाता है उसको गौशाला बोलते हैं। अब देखो दूसरा है, वह स्थान जहां पठन पाठन किया जाता है,
पाठशाला।
धर्मशाला।
पाठशाला।
पाठशाला,
बहुत बढ़िया, पाठशाला। आप लोग कहाँ पढ़ते हो? स्कूल में पढ़ते हो ना, वही उसी को पाठशाला बोलते हैं।
पाठशाला,
वह स्थान जहां विशेष उद्देश्य परक कार्य किए जाते हैं, कोई काम,
कार्यशाला,
आर्य
कार्यशाला।
कार्यशाला, वहां पे कोई नया काम किया जाता है, उद्देश्य परक, उद्देश्य लेके कुछ काम किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? कार्यशाला। वहां उस वहां उस स्थान को कार्यशाला बोलते हैं। जहां यात्रियों के ठहरने के लिए निःशुल्क या कम शुल्क पर ठहरने की व्यवस्था होती है, उसको क्या बोलते हैं?
धर्मशाला।
हैं? धर्मशाला। बहुत बढ़िया।
धर्मशाला।
धर्मशाला।
पाठ में भी आया है, है ना? पाठ में भी आया है धर्मशाला, पाठशाला भी आया है। आगे देखो, वह स्थान जहां नृत्य नाटक को जीवंत प्रस्तुत किया जाता है,
रंगशाला।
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 हाँ, बहुत बढ़िया, वेरी गुड।
रंगशाला,
हाँ, बहुत अच्छा। आगे देखते हैं, अब देखो बच्चों, गृह कार्य है। गृह कार्य आने के पूर्व में जो है यहाँ पे कुछ शब्दार्थ आए थे जिनका मैं अर्थ आपको बता दूं। यहाँ पे एक अतिथि, अतिथि आया था शुरुआत में, उसका अर्थ होता है मेहमान। क्या होता है अतिथि का अर्थ? कोई बच्चा बताएगा?
मेहमान।
मेहमान, गुड।
मेहमान।
अपरिचित, अपरिचित का अर्थ होता है अनजान। यहाँ पे कुछ जो है शब्द, हाँ बढ़िया।
अनजान व्यक्ति।
आश्रय का मतलब होता है सहारा। आश्रय का मतलब क्या होता है? सहारा।
आशा रखना।
सहारा।
पड़ाव, पड़ाव भी आया है। पड़ाव है ना डेरा, है ना, एक कहीं पे पड़ाव डालते हैं ना, डेरा डालते हैं, वैसी है ये। अपेक्षा, अपेक्षा का मतलब होता है आशा। क्या होता है? आशा। सत्कार, सत्कार का अर्थ होता है आदर करना। जैसे अतिथि सत्कार करते हैं ना, कोई मेहमान आता है तो। आ, थका मांदा, थका मांदा का अर्थ होता है अत्यधिक थका हुआ होना।
थका हुआ।
सांझ, सांझ भी आया था अर्थ। सांझ का मतलब होता है
शाम।
शाम।
शाम, बहुत बढ़िया।
शाम।
उत्साह, उत्साह का मतलब उमंग।
सायाम।
उत्साह का मतलब क्या होता है? उमंग।
उमंग।
और किंचित, किंचित भी एक शब्द आया था, किंचित, हाँ, और उसका और बता सकते हो?
थोड़ा। अल्प।
अल्प, बहुत बढ़िया। या तनिक भी बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं?
तनिक।
तनिक, तनिक।
तनिक।
हाँ, तो बच्चों आज हम देखें, आगे देखते हैं गृह कार्य। यहाँ पर हम गृह कार्य के लिए आपको दो, दो प्रश्न दे रहे हैं। यात्रा में कई तरह के अनुभव होते हैं। यात्रा जैसे हम करते हैं तो कई तरह के अनुभव होते हैं। अपने किसी यात्रा का अनुभव आपको कॉपी में लिखना है, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, यदि आपके पास ऐसी कोई घटना घटित हुई हो, लेखक के स्थान पर यदि आपके साथ यह घटना घटित होती तो आप इसे अपने किसी मित्र सहेली को पत्र के रूप में कैसे लिखते, उसको आपको लिख के बताना है अपनी कॉपी में, ठीक है बच्चों। तो इस प्रकार से आपने पाठ में देखा, आपने इस पाठ में पढ़ा कि हमें जो है एक दूसरे का जो है भरपूर सहयोग करना चाहिए, अपने अंदर की अच्छाई को पहचानना चाहिए, बुराई को पहचानना चाहिए और अच्छाई को पहचान कर अच्छे गुणों का प्रचार करना चाहिए, अच्छे गुणों का हमारे अंदर लाना चाहिए और उसे के साथ आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है। और सदैव हमको एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। हम यदि मददगार करते रहेंगे और परोपकार करते रहेंगे, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करते रहेंगे, तभी जो है समाज में भाईचारा आएगा, है ना। और भाईचारा यदि बढ़ेगी तो एक सुंदर समाज का निर्माण होगा। इस प्रकार से बच्चों यह पाठ जो है हम यही समाप्त करते हैं। जय हिंद। <laughs>